नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पे। और जैसा कि मैंने लास्ट अपनी गरुड़ ड्रोन की वीडियो बताया था कि बहुत जल्द मैं एक और अनबॉक्सिंग की वीडियो लेके आने वाला हूँ, तो आज मैं एक और प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग लेके आ गया हूँ और ये है ग्रेनारो का wireless mic model number S thirteen pro. तो काफ़ी कुछ इसमें मिलने वाला है आपको, काफ़ी खास माइक्रोफोन है ये। सारे फीचर्स वगैरह मैं सारे इसके आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। अभी आप ये वीडियो अनबॉक्सिंग की जो देख रहे हैं grenaro s13 pro की, इसे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ ग्रेनारो के M A zero two wireless mic से। इसकी भी अनबॉक्सिंग मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। और ये है कुछ इस टाइप का केस इसका, एक यहाँ पे ट्रांसमिट आता है, एक रिसीवर। तो ऑलरेडी मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ और इसका लिंक मैं आपको, इसकी अनबॉक्सिंग का लिंक मैं आपको इस प्रोडक्ट के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग हम कर लेते हैं। सबसे पहले आप यहाँ बैक पे देख लीजिए, यहाँ एक टैग लग के है एम आर पी का, जो है तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे इसका प्राइस लिखा है। लेकिन ये मुझे पड़ा है अमेज़ोन से, मैंने खरीदा था प्राइम मेंबरशिप से, मैंने आज सुबह ऑर्डर किया था, मेरे पे अभी अभी आया है। तो ये अमेज़न प्राइम मेंबरशिप से अमेज़न से मंगाया मैंने, अमेज़न से ये पड़ा है मेरे को सिर्फ पंद्रह सौ रुपये में। और जब मैंने एम ए ज़ीरो टू मंगाया था तो ये मेरे को अमेज़न से पड़ा था लगभग वन थाउजेंड के अंदर पड़ा था। तो चलिए इस प्रोडक्ट की हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले प्रोडक्ट की हाईलाइट आपको मेन बॉक्स के फ्रंट पे आपको दिख जाएगी। साथ में दो चीज़ इसमें आपको मिल जाएंगी, एक आपका एंड्रॉयड वर्जन और एक आपका यूनिवर्सल वर्जन, दोनों आपको इसमें मिलता है। पीछे कुछ की हाईलाइट देख लेते हैं। प्लग एंड प्ले का ऑप्शन है, thirty minutes thirty minutes of accessible reception और प्रिसाइज ऑडियो रेडियो इसमें आपको मिल जाएगी, क्लियर टिम्बर यानी क्लियर वॉइस वगैरह आपको मिल जाएगी, हाई सेंसिटिव और वाइडली कंपेटेबल है। अलग से इसका कुछ भी एमआरपी या टैग वगैरह आपको बॉक्स पे इन दोनों के किसी भी ग्रेनारो प्रोडक्ट पे नहीं मिलेगा, बट क्वालिटी grenaro माइक की काफ़ी बेहतर होती है। तो चलिए इसको फटाफट से अनबॉक्स करते हैं। और अभी तो पूरा सील पैक है और पूरा अनबॉक्स करके मैं आपको प्रोडक्ट पूरा दिखाता हूँ। प्रोडक्ट की हमारी ऊपर की आउटर पैकिंग खुल गई है और अब आप देखो काफ़ी शाइनिंग प्रोडक्ट्स, जो इसकी पैकिंग है काफ़ी शाइनिंग सी है। और यहाँ पे फ्रंट पे डिज़ाइन है वो भी आपको क्लियरली विजिबल हो रहा होगा। तो इसको हम बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। ये हो गया हमारा बॉक्स ओपन। ये आ गया हमारा मेन प्रोडक्ट जो है ग्रेनारो का S thirteen pro wireless mic. साथ में बाकी माइक्रोफोन के ग्रेनारो की तरह यहाँ भी आपको एक छोटी सी नीचे की तरफ एक यूज़र मैनुअल मिल जाएगी। प्रोडक्ट को यूज़ करने से पहले इसको एक बार आप अच्छे से देख लीजिएगा। वैसे तो हम already user manual first product की देख चुके हैं और यूज़र मैनुअल से कनेक्टिविटी हमें सब कुछ अच्छे से पता चल चुकी है। तो अभी हम बात करते हैं फाइनल इस प्रोडक्ट की। तो यहाँ पे एक छोटी सी किट, इसके अंदर आ जाती है इसकी माइक्रोफोन की एक्सेसरीज।
जिसमें आपको मिल जाएगी एक ही USB cable type C वाली, दो केबल हैं इसमें, क्योंकि दो रिसीवर हैं इसके अंदर, और साथ में ये तीन मेन चीज़। आईफोन से आपको कनेक्ट करना है तो ये आईफोन का कनेक्टर है साथ में। आपको अपने फ़ोन, आपको अपने wireless microphone में ईयरफोन कनेक्ट करना है, उसके लिए ईयरफोन का कनेक्टर आपको three point five M M jack वाला मिल जाएगा। साथ में दो एक और आपको मिल जाएगा 3.5 पॉइंट mm का जैक कनेक्टर, ताकि एक आपका खो जाता है तो दूसरा आप यूज़ कर सकते हो। और ये दो टाइप सी केबल आपको मिल जाएंगी इसके साथ। और ये है हमारा मेन प्रोडक्ट ग्रेनारो का। ये आ गया कुछ इस तरीके से ग्रेनारो की ब्रांडिंग फ्रंट में आपको देखने के लिए मिलेगी। और इसको ओपन कर लेते हैं तो एक रिसीवर आपका ये वाला, तो इसको कर लेते हैं हम ओपन। सामने ये हैं इसके तीन प्रोडक्ट अंदर जो आपको केस के अंदर मिल जाएंगे, आपको डिजिटल केस के अंदर। एक ट्रांसमीटर ये और सेकंड ट्रांसमीटर ये वाला, और एक आपका टाइप सी पोर्ट का रिसीवर जो आपके टाइप सी फ़ोन में लगेगा और इसकी मदद से आप अपने रिकॉर्डिंग जो है आसानी से कर पाएंगे। और ये हो गया हमारा कुछ बढ़िया सा केस। साथ में इसमें भी आपको डिजिटल डिस्प्ले मिल जाएगी क्योंकि केस ऑलरेडी चार्ज है, तो वो तो आपको इस केस की चार्जिंग वगैरह लाइट्स वगैरह काम करनी है ठीक से, केस काम कर रहा है कि नहीं, इसको चेक करने के लिए जो हमारा ट्रांसमीटर है इसके नीचे पिन के ऊपर जो है पॉलीथीन लगी हुई है सील। अभी हम सबसे पहले टेस्ट करेंगे कि हमारा केस सही से काम कर रहा है कि नहीं, चार्जिंग वगैरह सही से ले रहा है कि नहीं। उसके लिए जो हमारा फर्स्ट ट्रांसमीटर है इसके नीचे जहाँ पे पिन्स हैं चार्जिंग पिन, यहाँ पे एक टेप लगी है, हम सबसे पहले इस टेप को हटाएंगे। मैंने हमारे दोनों ट्रांसमीटर के चार्जिंग पिन्स की तरफ से टेप हटा दी। अब हम इसे केस में लगाएंगे और चेक करते हैं कि हमारा केस सही से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। 81% शो कर रहा है, मीन्स केस की चार्जिंग पूरी 100 है, लेकिन 81 हमारे प्रोडक्ट में अभी जो चार्ज है 81 है। तो अगर आप इसको यूज़ करते हैं, सबसे पहले इंस्ट्रक्शन बता देता हूँ, इसको यूज़ करने से पहले आप केस की मदद से आप इनको पूरा फुल चार्ज कर लीजिए ताकि आपके फ़ोन से आसानी से कनेक्ट हो जाए और आपको वीडियो बनाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब हम बात कर रहे हैं सबसे पहले दोनों ट्रांसमीटर के बारे में। तो ट्रांसमीटर पे दोनों पे आपको सबसे पहले तो ग्रेनारो की ब्रांडिंग दिख जाएगी। साथ में सबसे ऊपर देख रहे हैं यह है आपका कनेक्टिंग इंडिकेटर जो आपको इंडिकेट करेगा कि आपकी डिवाइस कनेक्ट है कि नहीं। इसके नीचे ये वाला आपका ऑडियो का है, इसके नीचे बैटरी वाला, ये यहाँ पे बैटरी का ऑप्शन बना है, और उसके नीचे है म्यूट इंडिकेटर। मीन्स जब आपका ट्रांसमीटर म्यूट मोड में होगा तब यहाँ पे लाइट जल रही होगी और आपको पता चल जाएगा कि आपका ट्रांसमीटर म्यूट मोड में है। इसका अगर राइट साइड में हम बात करें तो राइट साइड में आपको देखने के मिल जाएंगे दो पावर बटन, जिसकी मदद से आप अपने डिवाइस को ऑन ऑफ कर सकते हैं।
दोनों प्रोडक्ट में आपको लेफ्ट साइड में मिल जाएगा टाइप सी का पोर्ट, जिसकी मदद से आप इन दोनों प्रोडक्ट को चार्ज कर सकते हो। बैक में है आपकी कॉलर क्लिप, दोनों पे लिखा हुआ है वायरलेस, और इन क्लिप की मदद से आप अपने डिवाइस को अपने कॉलर में फिट करके आसानी से वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यहाँ आपको प्रोडक्ट में दोनों तरफ ट्रांसमीटर में ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा विंड प्रूफ नेट, जिसकी मदद से आपकी वॉइस आसानी से रिकॉर्ड होती है और बैकग्राउंड नॉइस किसी भी तरह की आपकी वीडियो में नहीं आएगी। तो अभी बात करते हैं कि आप अपने इन ट्रांसमीटर्स को चार्ज कैसे कर सकते हैं। एक तो आप अपने केस में चार्ज कर सकते हैं, और आप बिना केस के चार्ज करना चाहते हैं तो आपकी जो टाइप सी वाली केबल है जो आपको प्रोडक्ट के साथ मिली है, जब आप इसको ओपन करेंगे तो एक यहाँ पे आपको चार्जिंग का पोर्ट मिल जाएगा। इसमें से दो केबल आपकी निकली हैं, ये दोनों टाइप सी वाली। इसमें से एक आपको लगाना है इस वाले ट्रांसमीटर पे इस तरीके से, और एक आपको लगाना है इस तरीके से। तो ऐसे इस तरीके से आपके जो डिवाइस है ये आपकी डेटा केबल से कनेक्ट हो जाएगी और फिर आप अपने डिवाइस को आसानी से चार्ज कर पाएंगे। वैसे मेरी डिवाइस तो पूरी फुल चार्ज है, तो इस वजह से मैं चार्ज नहीं कर रहा हूँ, बट आपको बता रहा हूँ चार्ज करना है तो इस तरीके से आप इनको चार्ज कर सकते हैं। नहीं तो आपके पास डायरेक्ट केस का ऑप्शन है, केस को चार्ज करके वहाँ से भी आप इन दोनों ट्रांसमीटर को आसानी से चार्ज कर सकते हैं। और ये है इस प्रोडक्ट का मेन रिसीवर, जो आपकी ट्रांसमीटर से कनेक्ट होकर आपकी वीडियो रिकॉर्ड करने में आपकी काफ़ी हेल्प करता है। अभी बात करते हैं कि ट्रांसमीटर रिसीवर के बारे में। तो यहाँ पे आपको लाइट दिख रही है, ये आपकी पेयरिंग लाइट है, और साथ में जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये टाइप सी के पोर्ट के साथ आता है जो आपके एंड्रॉयड फ़ोन्स में लगता है। लेकिन अगर आप इसको एप्पल के आईओएस फ़ोन से कनेक्ट करना चाहते हैं तो साथ में जो आईफोन वाला आईफोन के पॉइंट पोर्ट वाला कनेक्टर है, इसको आपको आसानी से बस इसके अंदर इस तरीके से लगा देना है, इस तरीके से कनेक्ट हो जाएगा और ये आपका रिसीवर इस टाइम बन चुका है आईफोन्स के फ़ोन के लिए। तो अगर एप्पल के फ़ोन के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो इसी के लिए यूज़ कर सकते हैं, एंड्रॉयड के लिए यूज़ करना है तो इस तरीके से आप अपने रिसीवर को अपने फ़ोन में लगा सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी एक बार कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और बहुत जल्द मैं एक कंपैरिजन वीडियो बनाने वाला हूँ ग्रेनारो के इन दोनों wireless microphone के लिए कि आपके लिए कौन सा बेस्ट रहेगा लेने के लिए। और अभी तो जैसे मैं रिकॉर्डिंग इससे कर रहा हूँ, और जो मेरी कंपैरिजन वीडियो होगी दोनों प्रोडक्ट की S13 Pro और हमारा MA02, इन दोनों की जो कंपैरिजन वीडियो होगी वो मैं शूट करूँगा एम एस थर्टीन प्रो से। तो वहाँ पे आप दोनों माइक्रोफोन की आप क्वालिटी आप देख सकेंगे। तो वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो में।